धर्म के आधार पर आरक्षन यहाँ असम्वेधानिक है बाबा साथ भिम्राउम बेटकर जी ने भारत की सम्वेधान सभा में इसका पुर्जोर विरोध किया था लेकिन उस सब के बाब जो था कॉंग्रेस और उसके सहयोगी इंडी गड़वन्दन से जुड़ेवे दल हैं इन लोगों में एक होड़ सी लगी है मुस्लिम आरक्षन देने का और कॉंग्रेस का इत्यास तो इस मामले में बहुत दागी रहा है 2006 में जस्टिट रंगनाथ मिस्टरा कमेटी गठित करके कॉंग्रेस ने OBC का हिस्सा काड़ करके मुस्लिमों को देने का कुछित प्रियास किया था जब यूपिय गवर्मेंट थी ऐसे ही कॉंग्रेस ने जस्टिट राजेंदर सच्चर की अध्यक्सता में कमेटी बना करके अनुसुचित जाती के आरक्षन में सेंद लगाने का प्रियास किया था कुछ मुस्लिम जातियों को नुसुचित जाती में सामिल करने का पुछित प्रियास किया था बीजेपी और एंडिये ने उसका विरोध किया था कॉंग्रेस की जब आंदर प्रदेश में सरकार थी नोंने उस वहां के OBC के आरक्षन को मुसल्मानों को दिया था कॉंग्रेस की करनाटक सरकार ने मुसल्मानों की सभी जातियों को OBC में सामिल करके OBC के आरक्षन में सेंद लगाया है वेस्ट बंगाल के अंदर TMC ने 2010 में 118 मुसलिम जातियों को OBC में सामिल करके पिसले 14 वर्स से लगातार OBC के आरक्षन के अधिकार पर उन्होंने पूरी तरह एक प्रकार की डकेती डाली है हम धन्यबाद देना चाहेंगे कॉलकता हैकोड को जिन्होंने TMC के इस प्रकार के और सम्मेधानिक किरति पर जोड़दार तमाचा मारा है और धार्मिक अधार पर आरक्षन और सम्मेधानिक है बात स्पस्ट कहते वे उन्होंने सभी मुस्लिम जातियों को इससे बाहर किया है इसी प्रकार से बिहार के अंदर लालू जी पहले ही बोल चुके हैं कि मुसल्मानों को सभी मुसल्मानों को अरक्षन मिलना चाहिए इसका मतवा अरक्षन कहां से मिलेगा या अरक्षन यही वो भी से और S.C.S.T. का अरक्षन मैंसे यह बांट करके मुसल्मानों को देना चाहते हैं और समाजवादी पार्टी तो अपने जन्मजात हिंदो बिरोध अनुसोचे जाती जन्जाती और पिछडी जाती के बिरोध का नाम ही इन्हों ने बना दिया उसका प्रिया ही बना दिया है चाईवा राम जन्म भूमी का बिरोध रहा हो राम भक्तों पर गोली चलाने का रहा हो या फिर दोहजार बारा और दोहजार चौदा के अपने एलेक्षन मेनेफेस्टों में समाजवादी पार्टी ने मुस्लिमों को आरक्षन देने की वकालत की थी और यहां तक उन्होंने सरारत की थी कि तुष्टी करण की हद बात करते हुए उत्तरप्रदेश के अंदर उत्तरप्रदेश की उस समय की 20 करोड़ की आबादी की सुरक्षा के साथ खिलवाड करते हुए पीएसे की 54 कंपनियों को उन्होंने समाप्त किया था और उस समय नोंने पीएसे की भरती जो निकाली थी उसमय नोंने प्रियास किया था कि 15 फीज़ती मुसलिम आरक्षन हो मानी नयाईले को अस्तक्सेब करना पड़ा था ये जो होड है एक खतरनाक होड है बाबा साथ भीमरों बेट करने विरोध किया था इसका मुसलिम आरक्षन का क्योंकि देश धर्म के आधार पर विभाजी तो था और नोंने कहा था कि धर्म के आधार पर कोई भी आरक्षन देश के अंदर नहीं होना चाहिए अनुसोची जाती जन जाती को आरक्षन भारत के समिधान के द्वारा दिया गया है मंदल कमिशन के सिपारिशों के आधार पर OBC को आरक्षन का लाब दिया गया है